नमस्कार, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube चैनल iStudy पर। कवि गुरु रविंद्रनाथ टैगोर ने कहा है कि प्रकृति में आने वाला प्रत्येक शिशु ईश्वर का यह संदेश लेकर आता है कि अभी ईश्वर ने मानवता से विश्वास करना नहीं छोड़ा है। और उसी मानव के बारे में आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। मानव क्या है, मानव का अधिकार क्या है, प्राकृतिक अधिकार क्या होता है, नैसर्गिक अधिकार क्या होता है, मानव अधिकार आयोग की आवश्यकता क्यों पड़ी, मानव अधिकारों का सार्वभौम घोषणा पत्र क्या है, राज्य मानव अधिकार आयोग के क्या दायित्व हैं, आईसीसीपीआर समझौते क्या हैं, आईसीएसईआर समझौते क्या हैं। बहरहाल हमारा आज का शीर्षक है मानव अधिकार, Human Rights. जैसा कि नाम से ही ज्ञात है, human, each and every individual, प्रत्येक वह व्यक्ति जो मनुष्य के आकार प्रकार का मनुष्य के रूप में विश्व के किसी भी हिस्से में विद्यमान है उसे मानव कहा जाता है। और राइट्स, अधिकार की जहाँ तक बात है तो अधिकार के बारे में कहा जाता है कि मनुष्य द्वारा किया जाने वाला वह दावा जो समाज द्वारा स्वीकृत किया जाता है और राज्य द्वारा लागू किया जाता है, अधिकार कहलाता है। मानव अधिक ऐतिहासिक रूप से देखा जाए तो मानव अधिकारों की श्रृंखला का विकास मध्य युग में ही हो गया था। यद्यपि उस समय मानव अधिकार नाम जैसी कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन नैसर्गिक नेचुरल राइट्स, नेचुरल राइट्स एवं नेचुरल लॉज की बात की जाती थी। अर्थात एक ऐसा अधिकार लोगों को प्रदान की जाने वाली एक ऐसी सेवा जो प्रकृति ने स्वयं प्रदान किया हो। और नेचुरल राइट्स के बारे में कहा जाता है कि वे ऐसे अधिकार होते हैं जो न सिर्फ दिए जाते हैं बल्कि होते हुए दिखना चाहिए। Justice not only should be happen but it seems to, it looks to be happen. न्याय होते हुए दिखना चाहिए। आधुनिक संदर्भ में जब हम मानवाधिकार की बात करते हैं तो इसका सबसे पहला आधिकारिक दस्तावेज जो संहितीकृत रूप से शामिल देखा जाता है वह है Magna carta. Magna carta इसे हिंदी में अधिकार पत्र कहते हैं।
दरअसल Magna carta वह समझौता है जो ब्रिटेन के तत्कालीन राजा किंग जॉन किंग जॉन एवं वहाँ के बैरन्स, वहाँ के कुलीन, वहाँ के अभिजन लोगों के बीच बारह सौ पंद्रह ईस्वी में पंद्रह जून पंद्रह जून 1215 ईस्वी को जो समझौता ब्रिटेन के तत्कालीन राजा किंग जॉन एवं वहाँ के कुलीनों के बीच संपन्न हुआ, वह मानव इतिहास में विश्व पटल पर Magna carta के नाम से जाना जाता है। इस सिद्धांत के द्वारा, इस समझौता के द्वारा यह कहा गया कि उससे पहले यह धारणा थी कि king is march of God on the earth, राजा पृथ्वी पर ईश्वर का अवतार होता है, उसके शब्द ही कानून होते हैं। जबकि इस समझौता के बाद कहा गया कि नहीं, राजा भी एक व्यक्ति है और उसे हमारे ऊपर एक समझौता के तहत ही कुछ शासन करने का अधिकार है। वह हमारी संप्रभुता का रक्षक भले ही हो सकता है, लेकिन वे हमें वे हमें हमारे अधिकारों से विलग नहीं कर सकता है। Magna carta के बाद देखा जाता है कि विश्व पटल पे मानव अधिकारों की श्रृंखला को, मानव अधिकार के दावों को बढ़ाने में चार महान क्रांतियों का बहुत बड़ा योगदान रहा है। सोलह सौ अठासी ग्लोरियस रिवॉल्यूशन, गौरवपूर्ण क्रांति, यह ब्रिटेन में हुई थी। सत्रह सौ छिहत्तर अमरीकी क्रांति, जिसका नारा था नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, हम तब तक कर नहीं देंगे जब तक कि हमें हमारा प्रतिनिधित्व नहीं मिलेगा। बोस्टन टी पार्टी इसी से जुड़ी हुई अवधारणा है। सत्रह सौ नवासी फ्रांस की क्रांति, फ्रेंच रिवॉल्यूशन, और इस क्रांति ने विश्व पटल पे अधिकारों की एक नई श्रृंखला का शुरुआत किया। इसने ज्ञात हो कि 1688 और 1776 की क्रांतियों ने लोगों को उसके राजनीतिक अधिकार के बारे में सशक्त किया, जबकि फ्रेंच रिवॉल्यूशन का नारा था इक्वलिटी, लिबर्टी एंड फ्रेटर्निटी, स्वतंत्रता, इक्वलिटी, लिबर्टी, समानता, स्वतंत्रता और फ्रेटर्निटी, बंधुत्व। मतलब समकालिक दुनिया में यह पहला ऐसा आंदोलन, पहली, पहला ऐसा क्रांति था, पहली ऐसी क्रांति थी जिसने राजनीति के अलावा मनुष्यों के, मानव समाज के सामाजिक अधिकार की बात की। अर्थात कहा गया कि विश्व में जितने भी मानव हैं, महिला हो पुरुष हो, वे सभी एक हैं, उनकी अपनी एक बिरादरी होती है। जबकि चौथी महान क्रांति 1917 की रूसी क्रांति, रशियन रिवॉल्यूशन, जो लेनिन के नेतृत्व में संपन्न हुआ था, इस क्रांति ने आर्थिक अधिकार की बात कही और मानव अधिकार अपने पूर्ण रूप में तब अस्तित्व में सामने आता है जब उसे राजनीतिक, सामाजिक के साथ साथ आर्थिक अधिकार से भी संपन्न कर दिया जाता है। अर्थात अधिकारों की ट्रिनिटी, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल। चार महान क्रांतियों के बाद मानव अधिकारों की एक भरी पूरी श्रृंखला का निर्माण हुआ। लेकिन ठीक इसी समय विश्व पटल पे दो महान युद्ध हुए, दो विध्वंसक युद्ध हुए, प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध। प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद वर्ष 1920 में वर्साय की संधि के बाद, वर्साय की संधि 1919 में हुई थी, प्रथम वर्ल्ड वार खत्म होने के बाद 1920 में लीग ऑफ नेशंस का गठन हुआ, राष्ट्र संघ की स्थापना हुई, लीग ऑफ नेशंस। लेकिन चूंकि संयुक्त राज्य अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन, जिनका कॉन्सेप्ट था, जिनका आइडिया था लीग ऑफ नेशंस, और मैं प्रतियोगी परीक्षार्थियों से स्पष्ट कर देना चाहूँगा कि यही वुड्रो विल्सन जो अमेरिका के राष्ट्रपति हुआ करते थे, वही पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, लोक प्रशासन नामक विषय के पितामह कहे जाते हैं। उन्होंने ही इसकी शुरुआत करी थी राजनीति विज्ञान से अलग एक अलग विधा के रूप में। ऐसे में संयुक्त राज्य अमेरिका की संसद की उच्च सदन सीनेट ने अपने एक मत से, ज्ञात हो कि किसी भी अंतर्राष्ट्रीय समझौते का हिस्सा होने के लिए सीनेट द्वारा रेटिफिकेशन होना, अनुसमर्थन किया जाना जरूरी है। अमेरिका के सीनेट ने एक मत से अमेरिका को लीग ऑफ नेशंस होने से वंचित कर दिया था और शायद लीग ऑफ नेशंस की ही असफलता थी या लीग ऑफ नेशंस का फुल फ्लेज में कार्य न करने का ही कारण था कि दुनिया में एक और विश्व युद्ध हुआ जिसे दुनिया द्वितीय महायुद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध के नाम से जानती है। बहरहाल उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 का काल मानव इतिहास का सबसे विध्वंसक काल माना जाता है। लाखों लोगों की नृशंस हत्या की गई, चाहे हिटलर द्वारा गैस चैम्बर में बंद किया गया, गैस चैम्बर से मारा जाना हो, जीनोसाइड किया जाना हो, मतलब तमाम तरीके से अस्त्र शस्त्र या मानवेतर कारणों से लोगों को गाजर मूली की तरह मतलब पार्श्विक तरीके से हत्या की गई। ऐसे में द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद दुनिया के लोगों का ध्यान इस ओर गया कि क्या हमारा मानवीय अधिकार कोई नहीं है, मनुष्य को का कुछ मानवीय अधिकार नहीं है, उसे जब कभी कोई शासक युद्ध कर देगा तो उसे मरने के लिए बाध्य होना पड़ेगा। ऐसे में द्वितीय विश्व युद्ध के समाप्ति के बाद, ज्ञात हो कि द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति 15 अगस्त 1945 को हुई थी। इसके दो साल बाद भारत इसी दिन आज़ाद हुआ था। विश्व के तमाम राजनेता, चिंतक, स्टेट्समैन ने यह निर्णय लिया कि दुनिया में तीन संस्थाएं बनाई जाएंगी। एक यूएनओ, जो विश्व के ज्ञात होना चाहिए कि क्रांतियां भी चार हुई थी और उनका दर्शन भी राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक था। उसी प्रकार सेकंड वर्ल्ड वार के बाद एक नई दुनिया का जो निर्माण होना था, उसके तहत यूएनओ का निर्माण दुनिया में, दुनिया के देशों में राजनीतिक समन्वय स्थापित की करने के लिए जरूरी था। दूसरा था ब्रेटन वुड्स समिट, जिसके उपरांत आईएमएफ, आईबीआरडी, वर्ल्ड बैंक और गैट, जो कि वर्तमान में डब्ल्यूटीओ हो गया है, का गठन किया गया। तो राजनीतिक समस्या के समाधान के लिए यूएनओ, आर्थिकी समस्या के समाधान के लिए ब्रेटन वुड्स समिट, और माना गया कि सबसे महत्वपूर्ण एक वैसी संस्था का, एक वैसे अंतर्राष्ट्रीय मंच का निर्माण होना चाहिए जो मानवीय अधिकारों की बात करे। ऐसे में वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में, वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में विश्व पटल पे Human Rights, Human Rights Commission, मानव अधिकार आयोग का निर्माण किया गया। मानव अधिकार आयोग की अध्यक्षता की चेयरपर्सन अमेरिका की नागरिक मिसेज इलानियर रूजवेल्ट थी, जो कि अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट की पत्नी थी। इसके अलावा यूडीएचआर, मानव अधिकारों की यूनिवर्सल डिक्लेरेशन, हाँ सॉरी, इन्होंने मानव अधिकारों के लिए एक नीति बनाने की काम किया। और ऐसे में इस प्रक्रिया में दो विद्वानों, कनाडा के professor John Humphrey, professor John हम्फ्री कनाडा के और professor René Cassin, sorry René Cassin जो कि फ्रांस के वकील थे। इन दोनों का योगदान मानवाधिकार आयोग के तहत मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा पत्र के लिए नीतियां बनाने में सबसे महत्वपूर्ण थी। साथ साथ इस आयोग ने विश्व उस समय तत्कालीन समय के विश्व के तमाम बुद्धिजीवी, दार्शनिक, राजनेता से सुझाव लिया और कहा जाता है कि महात्मा गांधी का भी सुझाव इसमें आमंत्रित किया गया था। बहरहाल मैराथन आयोग द्वारा मैराथन बैठकों के बाद अंतिम रूप से 10 दिसंबर 1948 को फ्रांस की राजधानी पेरिस में यूडीएचआर अस्तित्व में आया। UDHR Universal Declaration on Human Rights, मानव अधिकारों का सार्वभौम घोषणा पत्र। सीधा प्रश्न आता है, बीपीएससी में पिछली बार भी एक प्रश्न आया था, मानव अधिकारों के सार्वभौम घोषणा पत्र से आपका क्या अभिप्राय है? अधिकारों का यूडीएचआर की घोषणा 10 दिसंबर 1948 को की गई और उसी आलोक में इस दिन को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाता है। यूडीएचआर के तहत 30 आर्टिकल्स हैं, बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान देखिए। Universal Declaration of Human Rights के तहत 30 अनुच्छेद हैं और इस इन 30 अनुच्छेदों में से पहला अनुच्छेद वह मानव को डिफाइन करता है। ह्यूमन कौन है, तो उसका कहना है, जैसा कि मैंने शुरू में जिक्र किया, कि विश्व के किसी हिस्से में, किसी भी हिस्से में रहने वाला कोई भी व्यक्ति जो मनुष्य के रूप में, मनुष्य के आकार प्रकार में, लिंग, जाति, वर्ग भेद के इधर मौजूद हो, वह मानव कहलाता है। और मानव के कुछ बुनियादी मानव अधिकारों जैसे कि right to life, liberty, speech से उन्हें किसी भी सूरत में वंचित नहीं किया जा सकता है। बेसिक राइट, Human Rights को अगर एक शब्द में कहा जाए तो ये बेसिक राइट्स हैं जो किसी भी मनुष्य को जीवन यापन करने के लिए बुनियादी शर्त हैं। इसके साथ दुनिया की कोई भी शासन व्यवस्था खिलवाड़ नहीं कर सकती है।
यह एक महान संयोग है कि जिन दिनों यूडीएचआर का निर्माण चल रहा था, मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा पत्र का निर्माण चल रहा था, उन्हीं दिनों भारत में भारत के संविधान आयोग द्वारा संविधान सभा की बैठकें बैठकें चल रही थी। ध्यान से देखेंगे तो भारतीय संविधान में मौजूद मूल अधिकार आर्टिकल 12 से लेके 35 तक और यूडीएचआर के 30 आर्टिकल्स में काफ़ी ज़्यादा समानता है। अगर शीर्षक न रहे तो कई बार लोगों को भ्रम भी हो सकता है कि क्या यूडीएचआर और भारत का मूल अधिकार एक ही है। बहरहाल अंतर्राष्ट्रीय दुनिया के प्रायः देशों ने यूडीएचआर की सदस्यता लेकर यह सुनिश्चित करने का काम किया कि वह न सिर्फ अपने देश के लोगों का अपितु किसी भी देश, दुनिया के किसी भी क्षेत्र, भाग, भूभाग, महाद्वीप के लोग आने वाले लोगों को अपने यहाँ समान संरक्षण देगा, विधि का समान संरक्षण देगा, मानवाधिकारों के मामले में रूल ऑफ लॉ को फॉलो किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार के इतिहास में वर्ष 1966 का इतिहास अत्यंत महत्वपूर्ण है। 1966 का इतिहास बहुत महत्वपूर्ण है। इस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय पटल पे यूनाइटेड नेशंस के तत्वावधान में दो महत्वपूर्ण समझौते हुए। पहले का नाम था International Convention on Civil and Political Rights, International Convention on Civil and Political Rights, इसे संक्षिप्त में आईसीसीपीआर के नाम से जाना जाता है। प्रश्न आता है, जबकि एक दूसरी महत्वपूर्ण संस्था का निर्माण हुआ और इस संस्था का नाम था International Convention on Economic, Social and Cultural Rights, International Convention on Economical, Social, Cultural Rights, ICESCR। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे का महत्वपूर्ण योगदान है। वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में वियना, ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में एक समझौता हुआ और इसमें कहा गया कि मानव अधिकार अगर कहीं भी शिथिल हो गई हो, मानव अधिकार कहीं भी अगर पूर्ण रूपेण लागू नहीं की जा रही हो, तो उसकी समीक्षा और समीक्षा के उपरांत यूनाइटेड नेशंस के आलोक में उस पर निर्णय लेने की बात की गई। अपनी स्थापना के लगभग सात दशक पूरा करने के उपरांत अनवरत रूप से यूडीएचआर अपना काम अहर्निश सतत रूप से विश्व मानवता के कल्याण के निहितार्थ करता आ रहा है। जब कभी मानव अधिकार की बात आती है तो यह द्वंद्व रहता है मन मस्तिष्क में कि तो फिर मानव अधिकार और मूल अधिकार में क्या अंतर है, नागरिक अधिकार क्या है। ऐसे में फंडामेंटल राइट्स वे अधिकार होते हैं जो किसी भी संप्रभु राष्ट्र द्वारा अपने राष्ट्र राज्य के नागरिकों को प्रदान किए जाते हैं। ये वैसे अधिकार होते हैं जिसके पूरा न होने की, जिसके लक्ष्यों की प्राप्ति न होने के दिशा में, के दशा में संतप्त व्यक्ति न्यायालय का दरवाज़ा खटखटा सकता है और न्यायपालिका द्वारा उस, उन अधिकारों को लागू करवाना, लागू करवाने के लिए राज्य को आदेश देना बाध्यकारी होगा। जैसे कि भारत के संदर्भ में आर्टिकल बत्तीस राइट टू रिमेडी और आर्टिकल 226, ये दो ऐसे अधिकार हैं जिसकी बुनियाद पे कोई भी फंडामेंटल राइट्स से पीड़ित व्यक्ति न्यायालय फंडामेंटल राइट्स के सही अनुपालन की स्थिति में कोई भी व्यक्ति न्यायालय का दरवाज़ा उन्नीस आर्टिकल बत्तीस के थ्रू सुप्रीम कोर्ट में और आर्टिकल 226 के थ्रू हाई कोर्ट्स में जा सकता है। दोनों ही न्यायालयों को रिट जारी करने का अधिकार है। पांच प्रकार के रिट जारी करने के अधिकार हैं। जबकि अधिकारों की तीसरी श्रृंखला मानव अधिकार, मूल अधिकार के बाद जो तीसरी श्रृंखला है वह कहलाती है सिटीजन राइट्स, नागरिकों का अधिकार। ये नागरिक अधिकार वैसे अधिकार होते हैं और ज्ञात हो कि फंडा Human Rights को किसी भी स्थिति में कम नहीं किया जा सकता है। मूल अधिकारों को कुछ स्थितियों में आपात उपबंध में, जैसे कि भारत के संविधान में भाग 18 के तहत अनुच्छेद तीन सौ बावन और 360 के लागू होने के संदर्भ में कुछ अधिकारों को सीमित किया जा सकता है। जबकि सिटीजन राइट, नागरिक अधिकार वैसे अधिकार होते हैं जो राज्य द्वारा अपने लोगों को, अपने राष्ट्र राज्य में रह रहे लोगों को उनकी पहचान एवं उन्हें अन्य सुविधाएं देने के, उनके रिप्रेजेंटेशन देने के लिए गठित किया गया है। उदाहरण के लिए भारत में वोटिंग राइट, राशन, आधार नंबर इत्यादि, बीपीएल कार्ड। अर्थात एक राष्ट्र राज्य द्वारा अपने नागरिकों को विशेष सुविधाएँ प्रदान करने के लिहाज से, के उद्देश्य से, उनके विकास के लिए जो अधिकार प्रदान किया जाता है वह नागरिक अधिकार कहा जाता है, सिटीजन्स राइट कहे जाते हैं। सिटीजन राइट्स को कम अधिक किया जा सकता है। मौलिक अधिकार को सिर्फ आपात उपबंध की स्थिति में कम किया जा सकता है, जबकि Human Rights, मानव अधिकार जो है वह शाश्वत है, क्योंकि उसका आधार प्राकृतिक नियम है, जबकि फंडामेंटल राइट्स और सिटीजन्स राइट्स हैं, सिविल राइट्स हैं, इसका प्रावधान संविधान, संसद, कार्यपालिका, विधायिका द्वारा किया जाता है। भारत भी दुनिया के उन देशों में है जिसने यूडीएचआर पे सिग्नेचर किया है। भारत यूडीएचआर का एक महत्वपूर्ण सिग्नेटरी कंट्री है और उसी आलोक में भारत में 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे के निर्णय के आलोक में 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को NHRC, National Human Rights Commission, National Human Rights Commission, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का गठन होता है। इस आयोग की जो संरचना है, आयोग का जो संरचना है, कंपोजिशन है, इसमें 10 सदस्य होते हैं। आयोग का मुख्यालय देश की राजधानी नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय मानव अधिकार का आयोग, आयोग का अध्यक्ष भारत के सर्वोच्च न्यायालय का रिटायर्ड अवकाश प्राप्त मुख्य न्यायाधीश व्यक्ति होता है। रिटायर्ड सीजेआई, ध्यान देना है, सिर्फ retired chief justice of India ही राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष हो सकता है। स्थापना काल के समय सबसे पहले अध्यक्ष थे रंगनाथ मिश्र, रंगनाथ मिश्र, जबकि मौजूदा अध्यक्ष retired chief justice of India H L Dattu हैं, जस्टिस एच एल दत्तू हैं। अब हम आते हैं संरचना पे।
दस सदस्य कौन कौन होंगे? एक सदस्य अध्यक्ष होंगे जो कि भारत का रिटायर्ड चीफ जस्टिस होगा। दूसरा सदस्य सर्वोच्च न्यायालय का एक अन्य न्यायाधीश होगा या पूर्व न्यायाधीश होगा। तीसरा सदस्य देश के किसी भी उच्च न्यायालय, यहाँ तो होगी मौजूदा दौर में देश में पच्चीस उच्च न्यायालय है, किसी भी उच्च न्यायालय का रिटायर्ड चीफ जस्टिस, जबकि दो सदस्य ऐसे होंगे जो संविधान के विशेषज्ञ होंगे। देश में राष्ट्रपति के नज़र में संविधान की जानकारी होगी उन्हें। इस प्रकार पाँच सदस्य वैसे होते हैं जो नामित किए जाते हैं, जबकि शेष पाँच सदस्य जो हैं वे पदेन होते हैं। पदेन रूप से अर्थात वैसे व्यक्ति जो निश्चित रूप से किसी न किसी पद पे है, जैसे कि भारत का प्रधानमंत्री नीति आयोग का पदेन अध्यक्ष होता है, भारत का उपराष्ट्रपति पदेन रूप से राज्यसभा का सभापति होता है, उसी प्रकार ये पाँच पदेन सदस्य हैं। पहला, National Commission for Scheduled Caste, राष्ट्रीय अनुसूचित आयोग के अध्यक्ष। दूसरे हैं NCST, National Commission for Scheduled Tribe, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष। तीसरे हैं नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष। चौथे जो है वह हैं NCW, National Commission for Women, राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्षा। जो कि पांचवा जो सदस्य होगा पदेन रूप से वह है NCBC, National Commission for Backward Class. NHRC Bharat में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग अपनी स्थापना का स्वर्ण जयंती विगत वर्ष 2018 में मना चुका है और देखा गया है कि आयोग अपने दैनंदिनी कार्य के अलावा प्रिजनर्स जो जेल में बंद कैदी होते हैं, जिन्हें मानवीय जीवन से विवश किया, से वंचित किया जाता है एवं जिनकी अपनी कोई आवाज़ नहीं है, जो समाज के मुख्य धारा से विलुप्त हैं, वैसी स्थिति में मानव अधिकार आयोग स्वतः संज्ञान लेकर वंचित वर्गों तक उसके मानवीय अधिकारों की रक्षा करने का प्रयास करता है। और विगत 25 वर्षों में देखा गया है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने अप लगभग उस भूमिका को अंगीकार कर लिया है जो भूमिका प्रारंभिक दिनों में PIL, public interest litigation के द्वारा होता था।
अर्थात जनहित के द्वारा, जनहित के माध्यम से के लिए शुरू किया जाने वाला पीआईएल वर्तमान में बदलती परिस्थितियों में यह दायित्व भारत के NHRC राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग ने ले लिया है। हाल ही में देखा, हाल के दिनों में देखा गया है कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग यद्यपि उसे प्रत्यक्ष रूप से कार्रवाई करने का, दांडिक प्रावधान करने का अधिकार नहीं है, तथापि अपने सीमित संसाधनों में उसने देश के लोगों के लिए अंतर्राष्ट्रीय आयामों के मद्देनज़र एक बेहतर काम किया है। अब हम आते हैं राज्य एसएचआरसी, राज्य मानवाधिकार आयोग के ऊपर। तो NHRC उन्नीस सौ तिरानवे के अधिनियम में ही वर्णित किया गया है कि प्रत्येक राज्य में एक राज्य राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किया जाएगा। इसी आलोक में 3 जनवरी वर्ष 2000 को बिहार राज्य में बिहार राज्य मानव अधिकार के गठन की संस्तुति प्रदान कर दी गई, जो कि 8 साल बाद वर्ष 2008 में अस्तित्व में आया है। ऐसे में देखा गया है कि मानवाधिकार के लिए मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा पत्र के जारी होने के बावजूद, की घोषणा होने के बावजूद भी विश्व में लगभग चार दशक तक शीत युद्ध चला। शीत युद्ध के दरमियान विश्व के अलग अलग देशों में क्लस्टर रूप से विवाद होते रहे, द्वंद्व होते रहे। शीत युद्ध की समाप्ति के बाद भी विश्व के अन्य हिस्सों में, चाहे भारत में हो, भारत पाकिस्तान के बीच का द्वंद्व हो, कोरिया, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच का विवाद हो, एवं जो बाल्टिक प्रदेश हैं या फिर जो युगोस्लावाकिया, चेकोस्लोवाकिया का जो प्रदेश है, यहाँ जो तमाम झगड़े जो होते हैं, इनके बीच कहीं ना कहीं जान माल की क्षति होती है। ऐसे में देखा गया है कि यूनाइटेड नेशंस के तहत गठित यूडीएचआर को प्रत्यक्ष रूप से कार्रवाई करने का अधिकार नहीं है, लेकिन वह प्रत्येक राष्ट्र से अपेक्षा करता है कि वे शांति व्यवस्था के लिए कर्तव्य करेंगे, अपने कामों की पूर्ति करेंगे और जब शांति व्यवस्था कायम होगी तो लोगों को, लोगों का अधिकार सुरक्षित और संरक्षित रहेगा। यहाँ मैं एक प्रसंग का जिक्र करना अपना धर्म समझता हूँ।
कि जब खाद्य वैज्ञानिक नॉर्मन सी बोरलॉग को नोबेल के लिए, शांति के लिए नोबेल पुरस्कार सम्मान से नवाजा गया तो दुनिया के लोगों में एक प्रश्न आया कि आखिर एक फूड साइंटिस्ट को शांति पुरस्कार देने का क्या मतलब है। ऐसे में नोबेल कमेटी का स्पष्टीकरण था कि नॉर्मन सी बोरलॉग ने ग्रीन रिवॉल्यूशन के माध्यम से अनाजों के उत्पादन में वृद्धि की है और अनाज के उत्पादन के बाद लोगों के पास खाने का, खाने की थाली मौजूद होती है और खाने के बाद इतिहास गवाह रहा है कि शांति आती है। ऐसे में विश्व मान, विश्व में शांति Gandhi, Buddha, Mahavir, Martin Luther King, Nelson Mandela के शांति के मार्ग पे चलने के लिए यह आवश्यक है कि दुनिया में युद्ध न हो, मानव कहीं का भी हो, मानव होता है, मानव को उसके मानवीय अधिकारों से वंचित न किया जाए। प्रख्यात राजनेता इजरायल के पूर्व प्रधानमंत्री सिमन पेरेस ने कहा था कि युद्ध और शांति में एक ही अंतर है कि युद्ध के समय एक पिता अपने पुत्र को कंधा देता है, जबकि शांति काल में स्वाभाविक रूप से यह दायित्व पुत्र निभाता है। ऐसे में विश्व में कहीं भी मानव अधिकारों के खिलाफ हमला, मानव अधिकारों को कम किया जाना विश्व के प्रत्येक मनुष्य के लिए एक चेतावनी है। ऐसे में वसुधैव कुटुंबकम, सारा विश्व ही हमारा परिवार है, के धारणा को साकार करते हुए भारत के साथ साथ प्रत्येक हिस्से में यूडीएचआर मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा पत्र की भावना को साकार किया जाना ही मानवता, मानव और मानव अधिकार को सच्ची श्रद्धांजलि होगी। स्वामी विवेकानंद भी कहा करते थे कि मैं उस ईश्वर की पूजा करता हूँ जिसे अज्ञानी लोग मनुष्य कहता है, अर्थात प्रत्येक मनुष्य में एक देवत्व है, मनुष्य कहीं का भी हो उसके मानवीय पक्षों का सम्मान किया जाना चाहिए। इस प्रकार हम लोग ने आज मानवाधिकार पे जिक्र किया। किसी अन्य टॉपिक पे, किसी अन्य सारगर्भित टॉपिक पे हम लोग अगले क्लास में जिक्र करेंगे। आप लोगों से अपेक्षा है कि अपने सुझाव, अपने कंसर्न, अपने कमेंट, अपनी जिज्ञासा हम लोगों को प्रेरित करें ताकि हम समझ सकें कि आपकी हम लोगों से क्या आवश्यकता है, क्या अपेक्षा है। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।